Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम Reasoning के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो कि हर बार एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन भी हर बार हर बार एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन भी पूछे गए क्वेश्चन है। तो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आपको आपके सामने लेके आते हैं। तो चलिए ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हमारा भी सपोर्ट बन रहे। तो क्वेश्चन में क्या दिया है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते हैं। क्वेश्चन में दिया है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात करना, मतलब Missing number का क्वेश्चन है Reasoning. तो हमें Missing number सबसे पहले देखते हैं कहाँ पास फाइंड करना। तो हमें Missing number सबसे पहले यहाँ पास फाइंड करना। तो आप देखते हैं यहाँ पास फाइंड करना है Missing number. तो यहाँ पास देखेंगे कि यहाँ पास पैंतीस कैसे लाया। अब हम लॉजिक सेट करेंगे कि यहाँ पास पैंतीस कैसे लाया, इन तीनों वैल्यू का क्या किया है, इन तीनों संख्याओं का कि यहाँ पास पैंतीस आया। उसी प्रकार हम इन तीनों वैल्यू का यूज करके यहाँ पास की Missing number फाइंड करेंगे। तो देखिए यहाँ पास पैंतीस दिया है, तो पैंतीस इन संख्याओं से थोड़ा ज़्यादा ही लग रहा है, मतलब बड़ा संख्या है। तो जब यहाँ पास बड़ी संख्या हो बीच में और आस पास छोटी हो तो ज़्यादातर गुणा करने पर जल्दी आता है। और यहाँ पास प्लस भी किया जाता है, माइनस भी किया जाता है, मल्टीप्लाई भी किया जाता है। तो यहाँ पास बड़ी संख्या है तो सबसे पहले हम मल्टीप्लाई करके देखते हैं, तो हमारा देखते हैं आता है कि नहीं। तो देखिए दो का गुणा सात में करेंगे, इसका गुणा इसमें करेंगे, सात दूनी चौदह होगा। अब चौदह का गुणा इस पाँच करेंगे तो चौदह पंचे सत्तर होगा। इन तीनों को आपस में गुणा कर रहे हैं तो चौदह पंचे सत्तर, तो सत्तर में सत्तर आ रहा है। आप सत्तर में दो का भाग कर देते हैं तो सत्तर पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस आ रहा हमारा इसमें। इन तीनों को गुणा करके दो से डिवाइड करने का। अब सेम रूल लॉजिक इसमें लगा लें, हमें लॉजिक तो मिल गया, अब लॉजिक इसमें लगाते हैं तो देखिए हमारा आंसर आता है कि नहीं। चार है, तीन है, आठ है, तो चार का गुणा तीन में कर देंगे तो चार तीन बारह, चार तीन बारह और बारह चौक बारह आठ छियानवे, सॉरी बारह आठ छियानवे। तो अब छियानवे आया। अब हम क्या किए हैं, इसमें जो वैल्यू आई तो उससे दो से डिवाइड किए थे, बारह आठ छियानवे, तो इसका दो से भाग करें तो, तो अड़तालीस दूनी छियानवे, अड़तालीस दूनी छियानवे होगा। तो देखिए हमारी वैल्यू क्या आएगी, अड़तालीस आएगी Missing number की जगह। तो अड़तालीस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी। तो हमारा option number C right answer हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। क्वेश्चन अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन इस प्रकार का है। देखिए यहाँ पास क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि दिए गए विकल्पों में से, सॉरी, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कर, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। ये भी Missing number क्वेश्चन है। तो ये देखते हैं कहाँ पास हमें Missing number फाइंड करना है। सबसे पहले यहाँ पास हमें Missing number फाइंड करना है, ये देखते हैं। तो यहाँ पास कैसे Missing number फाइंड करना है, तो जैसे यहाँ पास चार लाया उसी प्रकार यहाँ पास Missing number फाइंड कर दे। पर इस तरह की जो संख्या दी होती है कि इसके चारों ओर संख्याएँ लिखी होती है और बीच में भी संख्या होती है, यहाँ पास जैसे और यहाँ पास है। तो हम सबसे पहले क्या कोशिश करते हैं कि इन संख्याओं को फाइंड करें तो हमें आसानी होती है यहाँ का Missing number फाइंड करने को। देखते हैं क्या करना है। तो अगर हम इन संख्याओं को देखते हैं, ये छोटी संख्या है और ये भी थोड़ी छोटी है, मतलब उसके हिसाब से, तो हम क्या करेंगे, इसका देखेंगे सैंतीस कैसे आया इसमें, और फिर उसी प्रकार पता चल पर करेंगे चौवन कैसे आया। देखिए तेरह है, चौदह है, चार है, छः है, तो अब इन सबका यूज करके यहाँ पास सैंतीस कैसे लाया है। देखिए तेरह और चौदह इन सबको अगर हम प्लस करते हैं, देखिए तेरह और चौदह को प्लस करते हैं तो तेरह और चौदह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तेरह दूनी छब्बीस, एक सत्ताईस, सत्ताईस आएगा। और सत्ताईस में ये चार जोड़ेंगे कितना आएगा, इकतीस, और फिर इकतीस में छः जोड़ेंगे तो कितना आएगा, सैंतीस। हमारा जोड़ने पे, इन सभी को जोड़ने पे सैंतीस आ रहा है। अब हम यहाँ पास सेम लॉजिक लगाएंगे, हमें लॉजिक फाइंड मिल, मिल गया। अब यहाँ पास हम सेम लॉजिक लगाएंगे और हम इन सबको जोड़ेंगे तो देखते हैं क्या आएगा। आठ में बारह जोड़ेंगे तो बीस आएगा, और बीस में फिर सोलह जोड़ेंगे, बीस में फिर सोलह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, छत बीस में सोलह जोड़ेंगे तो छत्तीस आ जाएगा। अब छत्तीस में क्या जोड़ें, छत्तीस में कौन सी संख्या जोड़ें यहाँ पास कि चौवन हमारे वैल्यू आ जाए। तो हम क्या करेंगे, छत्तीस तो इन तीनों को जोड़ने पे आ गया, अब इस चौवन जो दिया है बीच का और इसको छत्तीस से माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगी हमारी यहाँ पास की वैल्यू आ जाएगी। तो देखिए <clears throat> यहाँ पास की वैल्यू लाने के लिए ये कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं, या इसमें क्या जोड़ें छत्तीस के बाद कि हमारा चौवन आ जाए। तो इसमें देखते हैं अगर हम अठारह जोड़ते हैं, छत्तीस प्लस अठारह करते हैं तो हमारा वैल्यू चौवन आ जा रही है। देखिए जोड़ के आप देख लिए तो छत्तीस प्लस चौवन, अठारह, सॉरी अठारह जोड़ेंगे तो चौवन आ जाएगी हमारी वैल्यू। तो हमारे Missing number की जगह क्या आएगा, अठारह। Missing number हमारा क्या हो जाएगा, अठारह। ये तो answer number, option number B right answer हो जाएगा। I hope ये भी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अगला क्वेश्चन है श्रृंखला से, सीरीज वाले हैं। तो अगर आपके सामने आपके एग्जाम में सीरीज वाला क्वेश्चन आ जाए तो आप कैसे करेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को क्या कह रहा है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और सीरीज को ध्यान से देखने की कोशिश कीजिए कि सीरीज क्या बह रही है। सीरीज में देखिए नीचे दिए गए श्रृंखला में अगली संख्या कौन सी होगी। अगला पद पूछ रहा है, मतलब यहाँ पास का अगला पद। जैसे यहाँ पास देखिए क्या कह रहा है, तीन है, पाँच है, फिर छः है, फिर बारह है, फिर बारह है, फिर उन्नीस है, फिर चौबीस है। फिर यहाँ पास की वैल्यू पूछ रहा है कि अगली संख्या क्या होगी। तो अब देखते हैं किस प्रकार लिखा है क्वेश्चन। सीरीज वाले क्वेश्चन को ध्यान से देखना होता है कि यहाँ पास क्या दिया है। देखिए यहाँ पास तीन है, तीन के बाद पाँच है, तो तीन के बाद कितना बढ़ा है, दो बढ़ा, तीन दो पाँच। पर फिर पाँच के बाद एक बढ़ा, छः आया, फिर छः के बाद बारह बढ़ा है, इसमें कोई लॉजिक ही नहीं मिल रहा। तो हम क्या करेंगे, एक एक अंक छोड़ के अब देखेंगे। जब हमें ए, ए, हम एक दूसरे से न मिले तो अब हम एक अंक छोड़ के देखते हैं। देखते हैं तीन और छः में क्या बना, तो तीन दूनी छः, देखिए तीन में तीन दूनी छः और छः दूनी बारह, इस बारह को छोड़ देंगे, दो का गुणा करते हैं। अब इसमें देखिए बारह दूनी चौबीस, तो <clears throat> क्या होगा, बारह दूनी चौबीस। अब क्या होगा, अगली संख्या यहाँ की हमें बीच की बीच की संख्या ज्ञात करना है ना। तो देखिए यहाँ पास क्या है, बारह दूनी चौबीस है। अब इसके बाद क्या होगा, बारह चौ बारह दूनी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस होगा। अब हमें फाइंड करना है यहाँ पास की वैल्यू, तो हम क्या फाइंड करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे। तो देखिए अब हम ये वाले तो कर दिए, ये वाली, अब इन इन सबको ये चौबीस दूनी अड़तालीस है, सॉरी ये वाला, ये वाला तीन दूनी छः और बारह दूनी, अरे बारह दूनी छः दूनी बारह सॉरी, तीन दूनी छः और छः दूनी बारह और बारह दूनी चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस यहाँ पास होगा। अब हमें यहाँ पास के देखना है तो कैसे होगा। देखिए पाँच है फिर बारह है, बारह में कितना प्लस किया है, पाँच में कितना प्लस किया है, सात प्लस किया है तो बारह आया। अब इसी प्रकार देखिए हम बारह में कितना फिर प्लस करेंगे, सात प्लस करेंगे, तो बारह में सात प्लस करेंगे तो कितना आएगा, उन्नीस आएगा, उन्नीस आएगा। अब इसी प्रकार उन्नीस में हम सात प्लस करेंगे तो कितना आएगा, उन्नीस में प्लस सात करेंगे तो हमारा छब्बीस आएगा। तो हमारा छब्बीस आएगा इस क्वेश्चन मार्क की जगह। तो छब्बीस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी। तो हमारा option number B right answer हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं इस प्रकार का। अगला क्वेश्चन किस प्रकार का है देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है यदि तीस मार्च तीस सॉरी तीस जनवरी दो हज़ार ग्यारह को गुरुवार रहा हो तो दो मार्च दो हज़ार ग्यारह को कौन सा दिन होगा। तो ये Callender का क्वेश्चन है। देखिए Callender क्वेश्चन में क्या कहते हैं, चलिए अब इसको इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, बस आपको ध्यान से देखना है क्वेश्चन क्या बोल रहा है। देखिए तीस जनवरी 2011, तो आपको यहाँ पास ध्यान देने की ज़रूरत है। तीस जनवरी, फिर इसके बाद फरवरी आएगा, इसके बाद मार्च आएगा। तो फरवरी में ध्यान देने की ज़रूरत है कि वो अट्ठाईस दिन की है या उनतीस दिन की है। तो कैसे पता चले कि अट्ठाईस दिन की है या उनतीस दिन की है। तो अगर वर्ष लीप वर्ष है तो फरवरी उनतीस दिन की होगी, अगर नहीं है तो फिर वो अट्ठाईस दिन की होगी। देखिए यहाँ पास क्या है, दो हज़ार ग्यारह है, तो दो हज़ार ग्यारह में जिस जिस वैल्यू में, जिस सन में चार का भाग पूरा पूरा चला जाता है वो लीप वर्ष होता है, उसमें उस उस सन में फरवरी उनतीस दिन की होती है। पर यहाँ दो हज़ार ग्यारह है, यहाँ चार का भाग नहीं जाएगा, तो इसमें क्या होगा, फरवरी अट्ठाईस दिन की होगी। तो हम कैसे इस क्वेश्चन को फाइंड करेंगे, देखिए आसान सा तरीका, एकदम सिंपल मैं बताऊंगा आपको, ध्यान दीजिएगा बस ये। तो ये तीस जनवरी दो हज़ार ग्यारह है, तो तीस जनवरी है और ये जनवरी कितने दिन की होती है, इकतीस दिन की। तो एक ये एक दिन इसका हो गया और प्लस अट्ठाईस दिन इसका हो गया ये फरवरी का, और कितने मार्च को पूछ रहा है, दो मार्च को, प्लस दो कर लेंगे, इन सबको जोड़ लेंगे पहले। अट्ठाईस एक उनतीस, अट्ठाईस एक प्लस अट्ठाईस उनतीस, उनतीस दो इकतीस, टोटल कितना हुआ इकतीस दिन हुए। अब क्या करेंगे, इस इकतीस में एक, इस इकतीस में सात से भाग कर देंगे। तो देखिए सात से भाग करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस आएगा, अट्ठाईस आएगा, चार बार में गया। अब जो कितना शेष बचा, तीन बचा, शेष तीन बचा। तो अब हम क्या करेंगे, इस तीन में इस गुरुवार को ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे। तो अब गुरुवार है, अब तीन दिन और इसमें जोड़ेंगे, तो गुरुवार के बाद क्या आएगा, गुरुवार के बाद बुधवार आएगा, बुधवार, फिर उसके बाद क्या आएगा, गुरुवार बुध, अरे सॉरी, गुरुवार के बाद शुक्रवार आएगा, शुक्रवार, शुक्रवार के बाद क्या आएगा, शनिवार, शनिवार के बाद फिर क्या आएगा, रविवार। तो हमारा तीन दिन जोड़ने पर क्या आ रहा है, रविवार। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी रविवार है इसमें, तो option number D right answer हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हमारा भी सपोर्ट बना रहे। Thank you.